नुस्कार मैं राम सजांग पांडे हैं और आप NBC 24 देख रहे हैं कल स्वर्गी राम बिलास पासवान की पुनतिथी है और उनका बर्सी समारो है इसको लेकर चिराग पासवान ने सभी बड़े नेता कोवामंतरन पत्र दिया है और सभी बड़े नेता कल सामिल होने आ रहे हैं ऐसे में आज चिराग पासवान बिल्ली से पटना पहुँचे हैं और वो लगतार निटीश कुमार पर ये आरोप लगा रहे हैं कि निटीश कुमार उनसे मिलने का वक्त नहीं दे रहे हैं इसलिए निटीश कुमार के पास अभी तक आमंतरन पत्र नहीं पहुँच पाया है चिराग पास्वान ने साफ तोर पे कहा है कि अगर नितिश कुमार मुझे मिलने का वक्त नहीं दे रहा है तो मैं मेडिया के माध्यम से उन्हें आमंत्रित कर रहा हूं कि कल वो आए और मेरे पिता की बरसी में सामिल होकर प्रसाद गरहन करे क्योंकि मेरे पिता सभी बलों के बड़े नेता के साथ काम कर चुके क्या कुछ कह रहा है नितिश कुमार को लेकर चिराग पास्वान थुनिए चाहता तो जरूर था पर हाँ अभी दख तो नहीं समय मिला देखिए क्या उमीद है कि हमारे नेता उनके सबके साथ सम्मंद इतने खुपसूरत और इतने मधूर थे इवन कारेकरताओं की बात करें तो मुझे नहीं लगता कि मुझ में ही अपने कारेकरताओं में वो कोई फरक रखते थे अपने बच्चों की तरह ही वो सबको प्यार करते थे आज जब वो हम लोगे बीच नहीं है शायद ही कोई शब्दों में बया कर पाए कि उनको हम सब कितना याद करते है उनकी कमी हम लोगों कितनी खलती है कली एक ऐसा दिन है बर्खी का जहां सब एक साथ होंगे एक जोट होंगे उनके पुरानी बातों को बैट कर सब एक दूसरे के साथ साजा करेंगे और इसी उमीद में सब आए हैं कि वो जहां कहीं पर भी हो अपना आशिरवाद बसमसब पर बनाए रहे हैं परिमान की है कहा है कि राम्यास पासवान की और गवज कर दूसरा संबस्ति निक की भीहासकार मुटी लगाए रच की सुमान बें क्या कहेंगे इस बात की माहन हम लोग भी कर चुके हैं, हम लोग चाथे हैं कि उनके एक बड़ी प्रतिमा बिहार में लगाई जाए, अपने स्थर से लोग जंशक्ति पाटी भी जितना बन पाएगा हम लोग भी देशवर के हरे एक जिले में उनकी प्रतिमा लगाएंगे पचास साल सक्रिय राजनिती में बेदाग जीवन उनका रहा है ये अपने में प्रेड़ना स्त्रोत है आने वाले समय में आने वाली पीडियां उनको जाने उनके विचारों को जाने इसके लिए महतवपूर्ण है कि निरंतर्ता में इस तरीके के कारिकरम आयोज़ित होते रहे हैं कार्ट तो नहीं मिल पाए कि आभी आप मुझे मंतरी जी मुझे समय दे नहीं दे पर मेरे नेता जिनोंने ना से बिहार के लिए बलकि देश भर्ग में गरीबों के लिए वंचितों के लिए दलितों के लिए शोशितों के लिए उन्होंने जो कारे किये समाजिक नियाय की जो निरंतर्ता में उन्होंने लड़ाई लड़ी ऐसे में आज इस प्रदेश में उनके लिए कारेकरम हो रहा है उसमें उस प्रदेश के मुख्या के नाते मैं उनको मैं आमंतरग करना चाहता हूँ मेरे नेता उनके साथी भी रहे उनके सही होगी भी रहे मैं आप सब के माठ्यम से भी मुझे से बेशक ना मिले पर आपस्टक के माठ्यम से मि उनको जरूर आमंतरग करता हूं कि कल के कारिक्रम में वो जरूर आए और आगकर भले मुझे अपना आशिर्वार नहीं दे पर मेरे नेता उनको शरधांजली जरूर का जिराग पास्वान इंटार करें निदिस में? नहीं बिल्कुल जैसे मैं ने कहा आप सर्थ की माधिन से मैं उनको इन्वाइग करता हूँ कि जरूर आएं और रिनमरता पूर्वाग इन्वेकर लोग चेंट सक्टी पाटी जिंदावार! जिराग पास्वान ने साफ तोर पे कह दिया है कि मैं नितीश कुमार को मीडिया के माध्यम से ये संदेश देना चाहता हूँ कि वो आए और वर्षी समारों में सामिल होकर मेरे पिता का वर्षी समारों में सामिल होकर प्रसाद ग्रहन करें आपको बता दे कि 8 अक्टूबर को पसुपती पारस ने भी एलान किया है कि वो भी स्वर्गे राम दिलास पास्वान की बर्सी मनाएंगे और वो चिराग पास्वान को बुलाएंगे हलाकि जब हमने उनसे इस मुद्धे पर सवाल किया कि क्या आप भी 8 अक्टूबर को पसुपती पारस क्या सामिल होंगे वो भी स्वर्गे राम विलास पास्वान की बर्सी मनाएंगे तो इस सवाल पर छिराग पास्वान कन्नी कातके हुए दिखें उन्होंने इस सवाल पर जबाब देना उचित नहीं समझा तमाम खबरक लिए जुड़े रामा साथ और देख लें बीसी कॉंटिक को